हेलो दोस्तों, तो फिर से एक और कट ऑफ की वीडियो में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर ये जो कट ऑफ लिस्ट है दोस्तों, तो ये basically B A L L B course जो है उनके लिए है। ये काफ़ी बड़ा है तो कई लोगों को नहीं समझ में आ रहा था, तो I think ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर आपको एडमिशन लेना है तो ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, यहाँ पर हर एक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये जो कट ऑफ लिस्ट है काफ़ी बड़ा है, काफ़ी चीज़ें इसमें दी गई हैं जो कि आपको जानना बेहद ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला इसमें यह दिया गया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है। तो इसमें आपका हाई स्कूल, इंटर वगैरह, मार्कशीट हो गया, टीसी, चरित्र प्रमाण पत्र, जाति, आय, यही सब चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें लेकर जाना है जो ऑलरेडी मैं हर वीडियो में बताता हूँ, तो ये पता होगा। एक मैं सेपरेट वीडियो भी बनाया था कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट काउंसलिंग के वक्त लगते हैं, तो अगर आप वो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा, आपको सब पता चल जाएगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट लेकर जाना है जिसमें आपका ओरिजिनल भी होगा और दो-दो फोटोकॉपी भी होगा, तो आपको दोनों लेकर जाना है। फिर यहाँ पर जो दूसरा है, दूसरा पॉइंट में ये दिया गया है कि आपको admission B L L B में तभी मिलेगा कि यहाँ पर आपका जो इंटरमीडिएट या इससे इक्विवेलेंट अगर आपने कोर्स किया है, तो यहाँ पर अलग-अलग जैसे सामान्य संवर्ग के बच्चों के लिए 45% नंबर चाहिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 42 चाहिए और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए 40% चाहिए। ठीक है। और फिर यहाँ पर यह दिया गया है कि साथ में जो अभ्यर्थी हैं उनका आयु 22 वर्ष या उससे अधिक नहीं होना चाहिए, यानी 22 वर्ष से अधिक आपका उम्र नहीं होना चाहिए एडमिशन लेने के लिए। यहाँ पर यह साफ-साफ दिया गया है। फिर यहाँ पर लिखा गया है कि आपका जो जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए वो यहाँ पर लिखा गया है कि एक दिसंबर एक सितंबर 2019 के उधर का नहीं होना चाहिए, यानी इसके अंदर का ही आपका जो जाति प्रमाण पत्र है जो कि आपने बनवाया है वो होना चाहिए। अगर नहीं होता है तो दिक्कत हो जाएगी आपको। फिर यहाँ पर चरित्र प्रमाण पत्र चाहिए, वो आपको सबको पता है, ये कुछ बताने लायक चीज़ें नहीं हैं। फिर यहाँ पर ये मतलब ये छोटा पॉइंट है जो कि आपको पता है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा, ये बताने लायक नहीं है। फिर यहाँ पर नीचे ये लिखा गया है छठवें पॉइंट में कि यहाँ पर बी एल एल बी का जो काउंसलिंग होगा उसके अगर आपका कट ऑफ में नाम है, अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपके पास अड़तीस हज़ार का डिमांड ड्राफ्ट साथ में होना चाहिए। किसके पक्ष में होना चाहिए? तो यहाँ पर फाइनेंस ऑफिसर दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय के पक्ष में आपको अड़तीस हज़ार का डिमांड ड्राफ्ट बनवा के लेकर जाना है। तो यहाँ पर वही लिखा गया है कि आपके पास डिमांड ड्राफ्ट अड़तीस हज़ार का होना चाहिए। फिर यहाँ पर यह लिखा गया है कि प्रवेश के समय जो आपने डिमांड ड्राफ्ट जमा किया है उसका जो फीस का रसीद है वो दो दिन के अंदर आपको विभाग के अंदर जमा करना पड़ेगा और पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा।
फिर यहाँ पे ये लिखा गया है कि प्रवेश के समय आपको आधार कार्ड या अन्य पहचान पत्र लाना आवश्यक है, ये आपको पता है, ये बताने लायक चीज़ें नहीं है। फिर यहाँ पे ये लिखा गया है कि अभ्यर्थी के व्यक्तिगत रूप से उपस्थित न होने पर अथवा किसी भी प्रमाण पत्र या अंक पत्र के अभाव में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, उसकी समस्त जिम्मेदारी स्वयं अभ्यर्थी का होगा। तो यहाँ पर अगर कोई आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो यहाँ पर जिम्मेदारी आप ही की होगी अगर आपको एडमिशन नहीं दिया जाता है तो। फिर यहाँ पर नीचे काउंसलिंग का जो कट ऑफ लिस्ट है वो जारी किया गया है, तो यहाँ पर काफ़ी बड़ी है, तो एक एक करके मैं बताऊंगा, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, कुछ इसमें समझाने लायक पॉइंट नहीं है दोस्तों। तो I think ये चीज़ें आप खुद देख लेंगे, ऊपर जो पॉइंट था वो समझाने लायक था, बाकी यहाँ पर कट ऑफ लिस्ट आप देख सकते हैं, अलग-अलग कैटेगरी का अलग-अलग दी गई है। तो I hope ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगा हो। हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, कोई डाउट है कमेंट करिए या व्हाट्सएप पे हमें मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।